नमस्का दोस्तों मैं हूं सुमझ चौधरी और सक्सेस प्लस स्केडम के प्लाटफॉर्म पर आप सभी का हर्दिक स्वागत है तो दोस्तों आज के सुडियो में हम बात करने वाले हैं Ancient Greek philosopher and poet Geno Phanis of Caliphant की biography and उनकी philosophy के बारे में Ancient Greece जिसे हिंदे में हम युनान के नाम से जानते हैं यहां के जो दार्षनिक हुए हैं उनके बारे में हम पढ़ रहे थे उनके बारे में हम काफी कुछ ऑलरी पढ़ चुके हैं सारे दार्शनिकों की बायोग्राफी एंड उनकी फिलोसोफी का अध्यन कर चुके हैं तो उसी सीरीज का ये पार्ट है जैनोफनिस जो की कैलफन से विलोंग करते थे और कैलफन कहां है उसको समझने के लिए आपको एंशेंट ग्रीक सिटी स्टेट्स की जियोग्राफी को सम इनमें एक छोटा सिटी स्टेट था जिसका नाम था कॉलोफन यहां से बिलोंग करते थे जैनोफनिस इनकी हम बारे में पढ़ने वाले हैं ये सभी लोग जो रहते थे यहां पे सभी युनानी कहलाते थे इनमें एथनिकली बहुत कुछ सिमिलर था इनकी भाशा सेम थी इन में काफी कुछ सिमिलर्टी थी इसलिए इन सभी को मिला के संयुक त्रूप से युनानी कहा जाता था या ग्रिक कहा जाता था इनके बारे में हम अलरी बहुत कुछ पढ़ चुके हैं जैसे इस वीडियो में मैंने आपको संपूर्ण इत्यास बताया था युनान का कि कैसे राइज और फॉल हुआ कैसे यहां पर सब्वेता का उदे हुआ क्या इनका कल्चर था कैसा ट्रेडिशन था कैसी सोसाइटी थी कैसे कैसे लोग रहते थे यहां पे कौन-कौन से परमुक राजा हुए यह चीजे बताई इस वीडियो में मैंने आपको बताया था इनके रिल हम पढ़ चुके हैं महान, मैथमेटिशन, पाइथागोर्स और हीरोन के बारे में पढ़ चुके हैं, हेरुडोटस और ऐसे ही तमाम बहुत सारे लोगों के बारे में पढ़ चुके हैं जिसको आप इस प्ले लिस्ट में देख सकते हैं जहां पर यह वीडियो आपको मिला है ठीक है अब एक चीज और होती है एक confusion होता है जैनोफैनिस और जैनोफैन को लेकर कि जैनोफैनिस और जैनोफैन दो लोग थे या एक लोग थे जैसे नाम से ही आपको नज़रा रहा है कि दो लोग थे क्योंकि जैनोफैन जैसा नाम लगता है लेकिन जैनोफैन और जैनोफैनिस अलग नाम है और दोनों अलग-लग समय के व्यक्ति थे, इनकी फिल्ड भी अलग थी, अलग जगह पे भी पैदा हुए एक थे जैनोफैनिस ओफैन जिनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ये प्री सोकर्टीज एरा के फिलोसोफर थे, फिलोसोफर के अलावा ये पोएट भी थे, उसके अलावा ये छटी और पांची शताब्दी इसा पुर्वा में इनका जनम हुआ था दूसरे हैं, जैनोफैन ओफ एथिन्स, ये एथिन्स के थे, क्योंकि एथिन्स साथ में आई रहा है, ये पांचवी और चोथी शताब्दी इसा पुर्वा के एक फिलोसोफर थे, हिस्टोरियन थे, और साथ में एक मिलिटरी लीडर भी थे, इनके बारे में बाद में कभी दीन और नौर एवर शैल नो, जो पूरा सच है, अल्टिमेट टृत है, वो ना तो आज तक कोई देख पाया है, और ना ही कभी कोई देख पाएगा, ये बात इन्होंने कई थी, और इसका डिटेल वर्जन जो है, वो मैं आपको बताऊंगा, इनकी फिलोसोफिकल एंगल्स इसको समझाते हुए कि इस बात को एक क्यों कहना चाते थे, अभिग्यवाद का जो सिधान्त है जिसमें कि पूरी सच्चाई कोई नहीं जान सकता, हम सब अपना परसेप्शन डेवलप करते हैं, अपने अपने एक्स्पिरियेंस और अपने जो तेओरी ओफ नौलेज के क्या कोई नहीं कर सकता और यह कोई नहीं कह सकता कि वो सच है कि नहीं, तो हमेशा एक अभिग्यवाद बना रहेगा और इन्होंने कहा था कि mortals जो हैं, जो मर्तक हैं, जो एक दिन मर ही जाएंगे, जिनका अंत होना तै है, वो कभी भी पूरा सच नहीं जान पाएंगे, ठी हैं, तो immortal कोन है, इनके हिसाब से इश्वर, इश्वर की परिकलपना इन्होंने अपने हिसाब से ऐसे की थी, कि वो immortal है, उसको इस तरह से नहीं देखा जा सकता, जैसे कि पुराने ancient Greek religion में लोग देखते थे, और वो बहुत important philosophy है, इनकी जो इन्होंने religion के उपर इन्होंने comment क जैसे की, natural world order के उपर भी बात करी कि ये natural world किस तरह से बना है, उसके लाग और बाकी social teachings और commentaries भी हैं इनकी, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, और ये essay, one of the important philosopher हैं, जिनकी बात हमें पता चलती है, इनके direct sources के माधियम से, इनकी जो poetry है, उसके जो आउशेश मिलते हैं, उससे sources नहीं मिलते, जिन्होंने लिखा वैसा का वैसा नहीं मिलता, जैनो फैनिस ऐसे हैं, जिनके बारे में मिल जाता है, तो जैनो फैनिस of California was the traveling point, traveling point जो मतलब एक जएसे दूशे जगह घूम घूम के लोगों को सिक्षा देते थे, पढ़ाते थे, और poetry के माध्यम से पढ़ाते philosophical angles होते थे, एक संत थे ये basically, जो के अलग लग जगह जाके लोगों को चीजे सिखाते थे, इन्होंने कहीं एक जगह अपना डेरा डाल के कोई philosophical school नहीं बनाया, जैसे बहुत सारे अलग लग philosophers ने बनाये, जैसे the garden, the academy, platon ने जैसे बनाई थी, अलग लग philosophers ने बनाई, लेकि में साल की उमर तक ये जिन्दा रहे, तो इतनी उमर इन्होंने जी और उसमें ये घूम घूम के लोगों को चीजे सिखाते थे, तो जैनो फैनिस, जो कि बिलोंग करते थे कहां से, एक छोटा सा प्रांध था, कॉलफन, जो कि मैं आपको मैप में पहले भी दिखा चुका यहां से बिलोंग करते थे, कलफन से बिलोंग करते थे, और उसके बाद ये इस दोर में रहे, कई बार समय दिया होता है 570 का, कई जगे दिया होता है 560 का, तो वो लगभग का समय है, कि छटी शताबदी इसापुर्वा में 570-560 के असपास इनका समय था, और 90s के दोर तक ये लिखते थे, इनकी कविताओं से ही ये हमें पता चल जाता है, कि ये अपनी 92 की एज में कुछ लिख रहे थे, कविता लिख रहे थे, तो अभी नोने जब ये खुद कहा कि मैं 92 एर ओल्ड हो गया हूँ, और मैं अभी भी कविता लिख रहा हूँ, तो इसका मतलब इतना पर बिताते हैं, और अलग लगए जबूम के लोगों को ग्यान देते हैं, सिखाते हैं, वो चीजें जो इन्होंने अपने एक्स्पिरियंस से, अपनी लाइफ से सीखी हैं, और दूसरे लोगों को पोईट्री के माध्यम से उन चीजों का मतलब समझाते हैं, इनकी पोईट्री के लगबग 45 फ्रेगमेंट्स हमें मिलते हैं, उनहीं के माध्यम से हम इनकी फिलोसोफी और इनके दर्शन को समझ पाते हैं, कि इनका अलग अलग विश्यों के उपर क्या तर्क था, क्या मानना था, क्या विचार थी, अब एक चीज और होती है, कई लोग जो हैं, वो जैननोफनिस को एक फिलोसोफर मानते नहीं है, उनका मानना है कि इनको फिलोसोफी के तराजों में रखना चाहिए, या फिलोसोफी के कैनन में रखना भी चाहिए या नहीं, इसके उपर जो है अलग-लग डिबेट से, इंगल नहीं दिया कुछ गहरी बात नहीं कई उन बातों में सिर्फ उस दोर में चली आरी पर्थाओं के उपर इन्होंने कमेंटरी करी उस सोशल ओडर को क्रिटरी साइज किया और कोई बहुत गहरी बात नहीं कई ऐसी बाते कई लेकिन जब हम इनके बारे में पढ़ेंगे कुछ लोग इनको कहते थे कि रहस्य में बाते कही हैं लेकिन रैशनल नहीं है मतलों चीजों के उपर नया संगत वाते नहीं करी हैं और अपनी बातों को पूरी तरह से समझा नहीं पाए ठीक है एक और कारण ये भी है कि इनको सिग्निफिकेंट नहीं मांते कि इनके बाद बाकी गृक सॉसाइटी ने भी इनको कही न कहीं इग्नॉर किया एक फिलोसोफर की तवर पे इनको उतनी पहचार नहीं मिली इनकी जो रैइटिंग्स है उनमें आपको पोईट्री मिलेगी आर्गुमेंटेशन्स मिलेंगे बहुत सारे आर्गुमेंट्स मिलेंगे मिलती है कि कुछ लोग ये तर्क देते हैं कि जब लोजिकली आप किसी चीज को एक पूरे तरीके से एक्स्प्लेइन नहीं कर पाते तो आपको हम फिलोसोफी के कैनन में नहीं रख सकते एक फिलोसोफर नहीं मान सकते लेकिन फिर भी जैन फैनिस को डिसमिस नहीं किया जा सकता उनकी बातों को तर्क मान के आगे चलके बहुत सारे फिलोसोफर ने एक तरह से उनके मन में सवाल है जिग्याशा उत्पन हुई इनकी फिलोसोफिकल ओर्डर की वज़े से इन्होंने जो बाते कही ही उनसे चाहे वो इश्वर के सवरूप के बारे में हो चाहे ग्यान मिमानशा के बारे में हो चाहे स्केप्टिसिजम के बारे में हो की संदेहवाद के बारे में बेसिकले तो उन चीजों के उपर जिस तरीके की बाते इन्होंने कही बले ही ये एक logical angle ना दे पाए हूँ लेकिन बारे philosophers को इन्होंने इतना influence कर दिया कि वो उनके उपर एक तरह से detailed discussion कर पाए detail में उसके उपर research कर पाए और detail में उसके बारे में कुछ कह पाए ये उनको कही ना कही उस चीज के लिए motivate करते हैं और influence करते हैं तो ये चीज है कि भले ही इस चीज में उनको hurdle का सामना करना पड़ा हो कि उनको कई लोगों ने philosopher नहीं माना एक poet माना एक mystic माना या एक theologian माना लेकिन फिर भी वो एक बड़े नाम थे Greek society में एक poet के तोर पे और एक teacher के तोर पे Gen of Henness भी जो है Socrates की तरह social critique थे society में जो कुछ चल रहा था उस दोर में politically नहीं थे ये politically criticize नहीं करते हैं समाज को उतना है से लेकिन social order especially religion और beliefs के बारे में Socrates का एक बहुत बड़ा दायरा था वो politically भी criticize करते थे समाज में जो order चल रहा था उसको भी करते थे tradition rituals वगेरा को भी करते थे तो Socrates को तो आपको पता है कि मार दिया गया था जहर का पहला पिला के तो वो Socrates थे तो Gen of Henness उनसे पहले के थे और ये भी social critic थे और इनकी writing में आपको बहुत सी ऐसी चीज़े मिलेंगी जिसमें इन्होंने public gathering में अलग लगे जगे ट्रेवल करके Greek society में जो चल रहा tradition culture है उसको criticize किया है especially religion को और इन्होंने even ये तक कहा देखे कि he talks about the proper behavior of at feats, proper behavior होना चाहिए virtues का आपको desire for virtues अच्छे गुणों के लिए आपको desire करना चाहिए इसके लावा उन्होंने कहा कि moderate of drinking is okay moderate अगर drinking करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा बहुत पी सकते हैं चल देगा लेकिन उसके बाद आपको गुणों को त्याग देते हैं और अगर आप गलत वेवार करते हैं आप society के लिए गलत संदेश देते हैं तो वो चीज़ acceptable नहीं होगी इन्होंने अपने homeland को भी criticize किया कैनोफन को उन्होंने कहा कि जहां पे मैं रहता हूँ इस Greek समाज में यहां पे equality की बात नहीं होती है यहां पे लोगों का जो जिसको praise करना चीए उसको praise नहीं मिलता जिसको reward मिलना चीए उसको नहीं मिलता बलकि उन लोगों को मिलता है जो कि less deserving है इन्होंने कहा कि देखिया ऐसा है कि हमारा जो समाज है उसकी priorities अलग है यहां पे जब कोई sportsman कोई athlete कोई अच्छा game खेलता है और participate करता है तो उसको तो praise किया जाता है उसको rewards भी मिलते हैं लेकिन कोई व्यक्ति जो कि philosopher है, scholar है या poet है, वो unnotice चला जाता है उसको किसी तरीके का कोई नाम नहीं दिया जाता उसके बारे में कोई बात नहीं करता जब कि इन्होंने कहा कि जब कि सीधी सी बात है कि एक जो teacher है, एक जो philosopher है एक जो ग्यानी व्यक्ति है वो समाज में ज़्यादा भला कर रहा है और वो ज़्यादा समाज को एक तरह से समाज में contribute कर रहा है समाज के well-being के लिए लेकिन उसको कोई यहाँ पे समान नहीं मिल रहा, उसको कोई prioritize नहीं कर रहा बलकि सिर्फ इन athletes को कर रहे है जो कि physical strength के नाम पे सारे award ले जाते हैं और इनका उतना योगदान भी नहीं है इन्होंने ऐसे चीजों को देखा रहे हैं criticize किया अपनी city states को उसके बाद इन्होंने कहा कि देखे सिर्फी बात है सारे नजरिये का social commentary और criticism का उनका जो सार है वो यही है कि आपको well behavior करना है moderation रखना है drinking वगएरा भी चलेगी ओके है लेकिन आपको किसी भी चीज़ का excessive नहीं करना है excessiveness के उपर उन्होंने कहा कि यह चीज acceptable नहीं है excessiveness of wealth जो यहां के अमीर लोग थे उनका जिस तरीके का नजरिया था जिस तरीके का attitude था वो इनको पसंद नहीं आया था तो उसके उपर भी इन्होंने comment किया था उसके अलावा इन्होंने society के अंदर जो athletes को ज़्यादा प्रोचान दिया जाता था कवियों और scholars के comparison में उसको criticize किया कि उनको भी मिलना चाहिए कवियों और scholars को भी मिलना चाहिए उनको आप side line नहीं कर सकते है जैनोफैनिस की जो सबसे important बात है और सबसे important philosophical angle है वो है religion के उपर इनके religious view क्या थे इसके बारे में बात करते हैं तो जैनोफैनिस को आप देखा जाएगा कि ये one of the first Greek figure थे जिन्होंने अलग लग तरीके के theological assistance दिये जो उस समय का Greek religion था Hellenistic religion जिसके बारे में आपको पढ़ा चुका हूँ आप playlist में जाके देख सकते हैं Hellenistic religion by success plus academy आप सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके का religion था कौन-कौन से देवताओं की पूजा करते थे कौन-कौन से tradition, culture tradition, rituals को ये लोग follow करते थे तो वो तमाम चीजे मैंने वहाँ पे दिसकस करी हैं तो वो जो religion था जो की एक polythistic religion था बहुत सारे देवताओं की पूजा करते थे उसको इन्होंने criticize किया है बहुत भले ढंग से उन्होंने criticize किया है उसको और especially जो homer और हेशी और जो कवी हुए हैं दो बहुत महत्पुन कवी हुए हैं इनका दर्जा ग्रिक सोसाइटी में कुछ वैसा ही था जैसे कि भारती समाज में हिंदू religion में वेद व्यास और महसरी वालमिकी का है जिस तरीके से वालमिकी जी ने रामायंड लिखी थी और वेद व्यास जी ने महाबार्त गीता ये सब लिखा उसी तरीके से इन्हों ने Homer ने लिखी थी इलियाड एंड ओडिसी दो किताबे हैं ये एक्चुली इलियाड अलग है और ओडिसी अलग है उसके अलावा ये जो एक और कभी हुए है हेश्यड ने तियोड गौर्नी पर लिखी है किताब कि उनके देवताओं के उपर किस तरीके से उनकी फैमली ट्री वगरा के उपर सब कुछ डेटैल में लिखा है उनके गुणों के बारे में उनकी शमताओं के बारे में मतलब basically कौन सा देवता किस तरीके का है तो अलग लग देवताओं की बात होती है ग्रीक सोसाइटी में जिसमें जीऊस जीऊस जो यहां के देवता हैं दा गॉड ऑफ ठंडर इनको आप में हिंदू कल्चर से कंपेर करेंगे तो आपको ऐसा नजर आएगा जैसे कि यहां पर इंदर की बात हो रही है इस तरीके से ही यहां पर अपोलो सुरिय देव जैसे कि इनके उसके लाव पोसाइडन उसके लाव एथिना देवता देवियां बहुत सारे थे और इनका सवरूप भी देखिए कि यह सवरूप कैसा है एंथ्रोमॉर्फिक यान की हुमन जैसा इंसान के जैसा फेस है सारे अधर आएगा तो इन्होंने क्या किया इस चीज को क्रिटिसाइज किया कि इन देवताओं को आप इनसानी सवरूप में कैसे दिखा सकते हैं और इनकी क्वालिटीज भी आप इनसानों जैसे कैसे दिखा सकते हैं इस चीज पर इन्होंने क्यूस्टन किया किन से होमर से और ह पूर्ट्रे करेंगे क्योंकि होमर और हेशियोड ने कुछ इस बोड़िसानों जैसे तो दिखते ही हैं उनको थोड़ा dost अलग कर दिया किसी के हाथ में मतलों यहां पे ठंडर भॉल्ट है किसी के पास कुछ है किसी के पास कुछ उसके अलावा उनकी शकल, उनका बोडी स्ट्रक्चर इंसानों जैसा है, उसके अलावा उनकी क्वालिटीज भी इंसानों जैसी है, कि वो पावर के लिए लड़ते हैं, उनमें किसी में अच्छाया भी हैं, बुराया भी हैं, डिसीव भी करते हैं वो, मतलब छल कपड, सब त अपनी परिकल्पना के आधार पे देवताओं की परिकल्पना कर ली और कह दिया कि वो तो इनसानों जैसे ही दिखते हैं उनके जैसे ही उनकी गुण हैं शम्ताएं हैं शम्ताएं भली जादा हैं लेकिन उनकी प्रॉपर्टीज और क्वालिटीज कुछ वैसी हैं ये बात इन यह immoral है क्योंकि इससे आप जो है immoral actions को भी promote करते हैं कि देवताओं ने ऐसा किया क्योंकि देवताओं को कुछ immoral activities करते वे भी दिखाया गया है होमर की किताबों में या फिर है शियोड की तो वो कहा कि देवताओं को आप उस तरह से नहीं दिखा सकते हैं आपको उनको completely moral दि Suzanne करेंगे सबकी अपनी-अपनी धारणाई ईष्वर तो अगर है तो एक ही है otherwise है नहीं मतलब इन्होंने निकाल नहीं हैं लेकि अगर है इश्वर तो एक ही है तो वह ईश्वर जो है वह अलग तो के परती यह जो चीजें हैं यह जो है गलत है क्योंकि इसमें आदमी अपने-पने इसाब से तरक देता है और अपने आपको महान भी बताता है कि यह लोग क्या करते हैं कि जिस religion में मैं पैदा हुआ कोई भी आदमी ज्यादातर लोग यही मानते हैं कि जिस religion में मैं पैदा हुआ वही सबसे superior है और वही सबसे अच्छ है उससे अच्छा कुछ भी नहीं है तो यह बात कहां से rational हुई इसमें तर्क कहां है जस्ट विकोज आपने जैसा देखते हैं इश्वर को कोई निराकार बल देता है कोई बोलता है कि उसका इस तरीके का आकार है जैसे Egyptian religion में उनको एनिमल सवरूप भी दिया गया था तो उन्हों ने कहा कि अगर कल को यह तो हम क्या है इनसान सोच पाते हैं परिकल्पना कर पाते हैं और किसी के बाते कई और उन्होंने सवाल उठाए कि यह जो आपने बिलीफ बना दिये हैं इनका आधार क्या है आप उसमें morality कहां से तलाश करेंगे especially अगर आप उस समय के Greek religion की बात करें तो इस तरीके की Homer को और उस समय के theologians को यहां पर criticize किया जैनो फैनिस नहीं तो इस चीजों के उपर उन्होंने कहा कि आपको सोचना अपड़ेगा तरक पूर्ण हो जाना पड़ेगा बिना तरक कि आप किसी भी चीज को यह नहीं कह सकते कि मेरा superior है दूसरों का अच्छा नहीं है तो यह subjective nature of the beliefs की बात जो है इसको उन्होंने highlight किया यह तो विशे है अपने अपने सोचने का कोई भी objective truth नहीं है इसके बारे में कि इश्वर यह ऐसा है ऐसा दिखता है और यह यह उसमें qualities है यह उसमें कमिया है यह कोई नहीं बता सकता क्योंकि हर अलग-अलग religion का व्यक्ति हर अलग culture क व्यक्ति उसे अपने हिसाब से देखता है अपने हिसाब से उसको महसूस करता है और अपने हिसाब से ही उसके definition देता है तो यह बात है उसके बाद उन्होंने Greek religion को criticize करते हुए यह भी कहा कि people should avoid privileging their own religion and religious views over the others without good reasons कि अपने religion को सरवश्रेश बताना और दूसरे वाले को कमजो भी नहीं जानते कि जिस चीज में वो बिलीव कर रहे हैं वो सही है या गलत है और उनके पास कोई इसका reason भी नहीं है हाँ मानलो एक religion A है और इसमें कुछ immoral बाते कही गई है तो उसको criticize कर सकता है कोई दूसरे religion B वाला व्यक्ति ठीक है क्योंकि यहाँ पे उसके पास तरक ह लेकिन अगर इसके पास तरक नहीं है just because B was born in a religion कोई सी भी religion में पैदा हुआ और यह कहे कि मैं पैदा हो गया इस religion में तो मेरा वाला सर्वस्रेश्ट है तुम्हारा वाला कमजोर है यह नहीं कह सकते है यह कोई तरक नहीं है तो इस तरीके की बाते उन्होंने कही उन्होंने reasonable, reasonable के उपर बात करी, rationality के उपर बात करी कि आपको अपने चीजों को समझने के लिए reasonable होना पड़ेगा तरक पूर्ण होना पड़ेगा और जो बाते उसमें कही गई है उसमें अगर कोई कमी आपको नजर आती है तो आप उसके उपर questions भी कर सकते हैं सवाल करने में भी कोई दिक्कत नहीं है तो traditional beliefs को उन्होंने उस समय का जो traditional beliefs चल रहा था Greek society में उसको criticize किया अपने हिसाब से तो उन्होंने इश्वर की परिकल्पना किस तरह से की होगी जब वो इस तरह से criticize कर रहे हैं Homer को या Haysiard को तो लोगोंने उनसे भी पूछा होगा कि आपके हिसाब से इश moral things इश्वर को कभी भी immoral चीजे करते हुए नहीं दिखाना चाहिए क्योंकि अगर इश्वर जिसे हम अपना आदर्श मानते हैं इश्वर को जो आदर्श मानते हैं लोग वो लोग अगर उसे ही immoral activity करते हुए देखेंगे तो वो कभी भी moral नहीं हो पाएंगे और वो भी य इस बात का कि इश्वर को कभी भी immoral चीजे करते हुए नहीं दिखाना चाहिए एक एंगल तो यह है कि वो कभी भी ऐसा नहीं चाहते थे कि इश्वर की तुलना आम इंसान से की जए उसके गुणों के बारे में या फिर उसकी शकल सूरत के बारे में कभी भी उनसे जो है comparison नहीं किया जाना चाहिए चाहिए वो अच्छी properties हों अच्छी qualities हों चाहिए बुरी qualities हों लेकिन इस से कोई हमारे पास व्याक्या निकल के नहीं आती यह तो एक opinion हो गया ना कि नहीं रखो इंसान जैसा दिखाओ ही मत लेकिन यह तो एक रहस्य हो गया कि उनकी परिकलपना क् परफेक्शनिस्ट के तौर पर होनी चीए कि वो परफेक्ट है उसमें गुड़नेस है और उसको उसके जैसा बनना इंसान का गोल हो और उसमें सारी अगर morality होंगी और वो सबसे उपर दिखाया जाएगा सर्वश्रेश दिखाया जाएगा तो लोग उसको फोलो करेंगे आपको और शुरू में भी बता चुका हूं कि उन्होंने कहा कि मैं मेरा सच जान सकता हूं और उसमें बिलिव कर सकता हूं कि हाँ भई मुझे ऐसा लगता है लेकिन वो ultimate truth है इसकी कोई guarantee नहीं है और कोई जान ही नहीं सकता उन्होंने कहा कोई भी mortal जो भी जिसका अंत होने वाला है जो भी नश्वर है वो कोई प्राणी उसके बारे में जान ही नहीं सकता पूरा सच यह कह दिया था तो अपने आप ही उन्होंने एक जो डिबेट है उसको अपन छोड़ दिया खुला छोड़ दिया कि सब अपने हिसाब से सोचो लेकिन ऐसे मत सोचो कि मैंने मैं किसी ने तो उनको कहा कि वो तो मोनोथीजम को फॉलो करते थे मोनोथीजम का मतलब है एक इश्वरवाद की धारणा को फॉलो करते जैसे कि इसलाम में होता है क्रिस्चियनिटी में होता है जूडा इजम में होता है तो मोनोथीजम जो है उसको फॉलो करते थे हलांकि उस द समय का Greek religion उसको मानते थे कुछ कहते हैं कि Pantheism को मानते थे Pantheism की बात अभी मैं आपको करूँगा बताऊँगा कि इसकी क्या definition होती है कुछ कहते थे कि वह Atheist थे Atheistism को मानते थे यानि नास्तिक थे ठीक है कुछ मानते थे कि वह Materialism को मानते थे और कुछ कहते हैं Immaterialism को यानि कि Materialism का मतलब इश्वर का कोई आकार है और Immaterialism का मतलब इश्वर निराकार है तो बहुत सारी चीजें उनके बारे में कही जाती हैं अलग अलग लोगों के द्वारा जो उनकी बातों को अपने हिसाब से इंटरप्रेट कर पाई सो तो इश्वर का जो एक तरीके से आंकलन है जो लोग करते हैं अपने अपने इसाब से वो कितने तरीके का होगा इतने लोग हैं इतने कल्चर रहे इतियास में अगर आप जहांक के देखेंगे तो हजारों तरीके के कल्चर थे और सैंकडों तरीके के Religions उनकल्चर में आये develop हुए कुछ खतम हो गए कुछ आज भी हैं कुछ बड़े religion बन गए बहुत लेट उनका उदे हुआ और कुछ religion बहुत पहले से थे लेकिन उनका अंत हो गया complexity की वज़े से या beliefs की वज़े से लेकिन एक समय पे जिन चीजों को लोग believe करते थे कि ऐसा इश्वर होता है वो ब fragments हैं उनको आप पढ़ेंगे तो उनकी बातों को बहुत हद तक आप समझेंगे यह लाइने देखिए वन गोड देखिए वन गोड इस ग्रेटेस्ट एक इश्वर सबसे महान है अमंग गोड्स एंड मैन बाकि सभी देवताओं में और सभी लोगों में वह सब से उपर है सर जितने पोडे हैं वो सब एक दिन उनका अंत होना है तो वो मरतक हैं यानि कि वो नश्वर हैं तो यह जो इश्वर है यह mortal नहीं है यह immortal है बाई बोड़ी एंड थोट उसकी सोच भी नहीं मरती उसकी बोड़ी भी कभी उसका अंतनी हुता whole he see, whole he thinks and whole he hear वो सब कुछ देख सकता है, सब कुछ सोच सकता है, सब कुछ सुन भी सकता है but completely without toil he shake all things by the thought of his mind वो बिना हिले बस अपनी सोच मातर से ही पूरे बर्मांड को हिला सकता है यह बात उन्होंने कही always he abides in the same place, not moving at all, वो हमेशा एक ही जगह पे इस्तिर रहता है, वो बिलकुल भी नहीं हिलता है nor is it seemingly for him to travel to different places at the different times, उसे एक जएस से दूसी जगह अलग अलग समय पे भूमने की जरुवत नहीं है क्योंकि वो एक जएस सब को चला सकता है तो उसे किसी तरह की चीजों की जरुवत नहीं है अब इन चीजों का, इन fragments का, अलग अलग लोगों ने क्या अर्थ लगाया और क्या interpretation निकाला उसके बारे में बात करते हैं सबसे पहला तो यह है कि वहीं क्या जैन फैनिस मोनोथिस्टिक थे एक इश्वर वादी थे एक इश्वर की धार्णा में भी लोग बिलीव करते थे तो इसमें जो लाइन आती है पहली लाइन जो थी कि एक इश्वर सबसे उपर सर्व अपरी है यहां से कहीं न कहीं इस सेंटेंस का मीनिंग जो है कई लोगों ने लगाया कि मोनोथिस्टिम को बिलीव करने वाले व्यक्ति थे क्योंकि यहां पे एक इश्वर की बाद की गई है लेकिन बहुत सारे स्कोलर्स ने इसको बाद में कहा कि देखे वो एक कवी आदमी थे और कवी जो है वो चीजों को पोईटिक वे में जब समझाता है तो वो चीजों का एक दम वैसा का वैसा नहीं लिखता कि ठीक है एक ब और भी इसके तरक में कही गई कि देखे जब जब उन्होंने होमर को क्रिटिसाइज किया था जब होमर के बारे में उन्होंने कहा कि जब होमर ने देवताओं को मानविये सवरूप में दिखाया उनकी शकल सूरत बोडी शेप वैसी दिखाई और उनके अंदर गुन्द भी है वो ऐसे ही दिखाए अच्छा या बुरा या दिखाई तो उन्होंने कहा कि देखे उन्होंने होमर को क्रिटिसाइज किया उस चीज के लिए कभी उन्होंने यह नहीं कहा कि होमर तूं बहुत सारे देवताओं की बात क्यों कर रहा है देवताओं तो एक ही है इश्वर त तो ये single God की जो बात है basically कि जैनो फैनिस एक इश्वरवाद को मानते थे या नहीं मानते थे ये बात काफी complex है और इस बात को हम पूरी तरह से clear कर नहीं सकते क्योंकि कहीं पे भी उन्होंने clearly ये नहीं कहा कि मैं एक इश्वरवाद की धरणा में मानता हूँ और मैं बहुत सारी इश्वर की बधारणा में नहीं मानता कि बहुत सारे देवता होते हैं बस उन्होंने एक बात लिख दी थी कि वन गोड इस ग्रेटेस्ट अप अमंग अल दे गोड्स एंड मैन ठीक है उसके अलावा उसके अलावा वन गोड इस प्योर स्प्रेट एंड इंटारली सेपरेट फ्रों दे वर्ड एक इश्वर जो है बाकी सारे संसार से अलग है इस तीज तरीके की बाते कही एक व्यक्ति थे जोनाथन बांस उन्होंने इस चीज को ज्यादा एड़ोकेट किया और कहा कि जैनो फैनिस जो है व अमोने फैन्म को फेलो우 किया जाता था अब रहामिक रिलीजनस औह फूर्ना को कफी पोपलर किया है कि अ फिर दूसरा बात आता है सवंधाल दूसरा सवाल जो तो वो क्या हो गया इम्मेटरिलिस्ट हो गया तो क्या जैन फैनिस इम्मेटरिलिस्ट थे तो उनकी लाइन देखिए जो लाइन मैंने उस समय आपको पढ़के सुनाई थी God is different from human both in body and thought ये उन्होंने कहा था कि जो God है वो humans से body और थोड़ से अलग है लेकिन इसमें ये कहीं पता नहीं चल रहा कि उसकी body है या नहीं है some ancient interpretation thought this meant God lack of body कुछ ने इसका ये तरक लगाया कि उसकी कोई वो आकार है ही नहीं वो इश्वर जो है उसके पास body structure नहीं है वो निराकार है entirely in corporal है ठीक है लेकिन इस तरीके की बात यहाँ पर उन्होंने कहीं नहीं उन्होंने ये नहीं कहा कि इश्वर जो है वो मानो जैसा दिखेगा या अनिवल जैसे दिखेगा क्या पता वो कैसा दिखता है हमें कैसे पता हमने दो देखा नहीं हमने साक्षातकार नहीं किये उन लेकिन आप के लिए वो ऐसा इस इश्वर नजर आ रहा है किसी दूसरे के लिए वो इश्वर किसी और तरीके का भी नजर आ सकता है ठीक है तो आप ये मत मानिए कि आपने जो चीज सोची है वो पूरी तरह से ultimately truth है वो सच है कि इश्वर ऐसा ही नजर आएगा इश्वर ऐस जैसा ही है वो बात गलत हो जाएगी उन्होंने ओपन छोड़ दिया कि अपने अपने हिसाब से मान सकते हैं लेकिन इश्वर को मानव सोरूप देना उसकी जैसे गुण बताना यह गलत है इम्मोरल है क्योंकि उसके बाद लोग जो हैं उनको मोरली फोलो नहीं कर पाएंगे व इश्वर को उन्होंने उस तरह से बताया था ना कि वो सिर्फ सोच मातर से पूरे संसार को हिला सकता है यह बात उन्होंने कहीं थी तो इसमें भी यह चीज नजर आती है कि उसको किसी तरीके का बोडी मुमेंट करने की जरुवत नहीं है जबकि इलियाड में जो फेमस उसके बाद धरती पर बड़े तुफान आते हैं बारिश आती है वो चीजह होती है तो इस बात को खारिज कर दिया पूरी तरीके से होमर की बाद को जैनल फैनिस ने जैनल फैनिस ने कहा कि नहीं कुछ भी नहीं करना उसे वो सिर्फ सोचेगा और वो कुछ सब कुछ हो जा और तुम भी immaterialistic तरीके से इश्वर को सोचो कि उन्होंने यही तो कहा था कि open the debate is always open हर कोई अपने अपने हिसाब से सोचता है तो यह चीज़ है कि इस चीज़ को भी complicated यह भी complex है बात कि जैनो फैनिस immaterialistic थे या नहीं थे इसलिए तो हम यह बात कर रहे हैं कि अगर हमें पक्का ही पता होता है कि मेटलिस्टिक थे यह कोई कहता है कि Pantheistic थे, Pantheist थे, Pantheist का क्या मतलब होता है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि Pantheist क्या होते हैं, बहुत तरीके के Religion होते हैं, Monotheistic, Pantheist, Polythistic और Animistic, इस तरीके के Religion होते हैं, कभी इसके बारे में बात करेंगे कि Types of Religion के बारे में तब मैं आपको बताऊँगा, तो Pantheism Religion क वो परकार है, जिसमें Pantheist लोग ये मानते हैं कि कन-कन में भगवान है, इश्वर जो है, यूनिवर्स में पूरी तरीके से समाहित है, धरती और इस पूरे आकाश में जितनी चीज़ें आपको नजर आती हैं, उस हर चीज में इश्वर है, और इश्वर को separately किसी भी आकार म पूजने की जरुवत नहीं है, अगर आप उसकी पूजा करना चाहते हैं, तो हर चीज का सम्मान किजिए, हर चीज कोई पूजिए, क्योंकि यूनिवर्स ही गोड है, गोड ही यूनिवर्स है, वाइस वर्सा, ये बात मानते हैं Pantheist, तो Pantheism को मानने वाले थे क्या, यहां पे कौन, जैनोफैनिस, तो गोड और इश्वर को, गोड और यूनिवर्स को अलग तरीके से देखने वाले जो थीजम को मानने वाले लोग होते हैं, और Pantheism वो होता है, जिसमें God equal to universe होता है, ठीक है, तो यह बात ध्यान रखना है आपको, Was जैनोफैनिस a Pantheist? सवाल वापिस वही आता है, तो some scholar have suggested that जैनोफैनिस believes God to be spherical and identical with the universe forming a pantheistic viewpoint, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से universally उसको बताया है, कि वो spherical है, उन्होंने आंकलन किया है लोगोंने, कि उनकी जो तरक है, उससे हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं, कि God को वो spherical द देखते हैं, कि वो universe जो है, वहीं तो सब कुछ वहीं से तो control होता है, तो वहीं सब से तकतवर है, और वहीं से सब चीजे होती है, आप जानते हैं, तो यह एक pantheistic viewpoint है, और some scholar जो है, ancient, उन्होंने ये काई दिया, कि attribute this idea to him, describe God is spherical, eternal and motionless entity, motionless entity है, universe as a whole, उन्होंने देखा कि वो एक motionless entity है, तो उसी को इश्वर इन्होंने माना है, जैनो फैनिस ने, तो ये जो interpretation है, इसको भी कई लोगों ने challenge किया और कहा कि देखो ऐसा है, जैनो फैनिस की actual writing में, उन्होंने कभी भी उसको spherical बोला नहीं, और ये नहीं कहा कि बर्मांड के किसी कोने में, या बर्मांड ह पूरा इश्वर है, उन्होंने तो अपनी line में ये कहा है न, कि God is shaking all the things with the power of thought, वो अपनी सोच की शक्ती से पूरी चीजों को shake कर सकता है, खतम कर सकता है, हिला सकता है, तो यहाँ पे spherical angle कहां से हुआ, यहाँ पे तो किसी एक ताकतवर, omnipotent God की बात हो रखी है, जो कि सब कुछ manage करता है, तो यह जो इनकी जो line है, यह इस चीज को खारिज करती है, कि इनका view जो है वो panthistic था, यानि panthism को कहीं believe करते थे, तो अलग-लग लोगों के, अलग-अलग ideas है, जैन फेनिस के theological views के उपर, जैन फेनिस ने सबसे पहले criticize ही किया था, Greek religion को, लेकिन उसके बाद उन्होंने जो जो बातें बोली, उसकी वज़े से, उनकी बातें भी इतनी complex हो गई, कि लोग उसनी समझ पाई, कि actually जैन फेनिस की इसमें believe करते थे, फिर critique of knowledge, ज्यान का जो सुत्र है, उसके उपर उनकी क्या सोच थी, उनका मानना था, कि जो ज्यान में मान शाहिए, study of knowledge है, epistemology है, इसके लिए उन्होंने से धांत दिये कुछ बातें कही, उन्होंने कहा कि हर कोई व्यक्ति जो है, वो पूरा सच नहीं जान सकता, विशेशकर इश्वर के बारे में, और भी विश्यों के बारे में, हर चीज, हर व्यक्ति तो जान नहीं सकता, और संधेवाद के बार था और ये बात गलत हो गई, तो संधे करते रहना चाहिए उस चीज के उपर, और जो human knowledge है, वो अपने experience, और अपने समय की साथ-साथ, जिन चीजों को हम देखते हैं, सुनते हैं, महसूस करते हैं, उनकी वज़े से develop होता है, और उनी से हम चीजों को सीखते हैं, और अपने अपने हिस्से का सच जान लेते हैं, चाहे वो सच जो है, वो universally सही हो या नहां हो, ठीक है, तो skepticism को भी उन्होंने express किया, संधेवाद को भी, anyone having clear and certain knowledge, especially about the gods, किसी के पास भी पूरा सच्चाई नहीं हो सकती, इश्वरों के बारे में की कैसे दिखते हैं, इसके बारे में उन् and ever will know the truth about the gods and about everything, I speak of ever, even if one chance to say that the complete truth, yet oneself, it not but seeming is wrong over all things, basically उन्होंने ये कहा, इन दो संध में आपको एक चीज़ नज़र आएगी, कि अगर कोई इश्वर की ये कोई परिकल्पना दे भी दे, और कहें कि मैंने सब कुछ जान लिया है बई, और यही सच है, यही पूरन तयसत है तो भी आप उसीज़ को मान नहीं पाएंगे, और कुछ समयवाद उनकी जो बाते होंगी उनको चैलेंज कर देंगे, क्यों? क्योंकि सच्चाई में इश्वर को कोई साक्षात तो देखता नहीं है, जाके तो मिलके आता नहीं है, मिलके नहीं आता है, तो वो परिकल्पना ह नहीं देगा और उस परिकल्पना का कोई ना कोई कोई दूसरा व्यक्ति जो है, उसका विरोध करेगा और वो दूसरी तरीके से देखी जाएगी, तो अलग-लग कल्चर, अलग-लग रिलीजन और अलग-लग जगे के लोग उसको अलग तरीके से देखते हैं, उन्हों नहीं यह कभी नहीं कहा, skepticism में, अपने संदेवाद में, कि आपको knowledge की possibility आपकी खतम हो गई, कि फिर तो कुछ जानने का बचा ही नहीं, जब हम सच जान ही नहीं सकते तो फिर क्या करें, उन्हों नहीं ऐसा नहीं कहा कि आप जान नहीं सकते, बट उन्हों नहीं यह कहा, कि ओवर- कि मैं बहुत कम जानता हूँ, हना, कि मुझे पता है, कि मैं उन लोगों में से हूँ, कि जिनको खुद यह आभास है, कि मैं जितना जानता हूँ, वो limited है, और भी जानने के लिए बहुत कुछ है, ज्यान अनंत है, तो यहीं बात उन्होंने कही, कि ज्यान आपको होगा, ले तो इन्होंने यही कहा कि आप continuously process में रहेंगे, learning के, चीजों को जानने के, और अपने अपने हिस्से का truth जान पाएंगे, लेकिन ultimately पूरा ग्यान या पूरा truth कभी भी नहीं जान पाएंगे, और यह हो ही नहीं सकता किसी भी mortal के लिए, क्योंकि उसे अनंत काल तक यह चीज कर constraint by the what we can observe, क्या हम देखते हैं, क्या हम observe करते हैं और उसके उपर हमारी समझ का development होता है, वो भी अपने अपने तरकों को समझने के angles के माध्यम से, हमारे जो senses हैं, five senses, देखना, सुनना, चीजों को सपर्ष करना, सपर्ष करने से, यह सब चीजों से हमें, हमारे sensations के माध्यम से और हमारे चीजों के उपर, हमारे तरकों के माध्यम से हमारा ग्यान डेवलप होता है, जैनो फैनिस अर्ज, humility to our opinions, humility दिखानी चीए हमें, जब भी भी हम किसी को opinion दें, तो हमें उसमें थोड़ा सा सौच समझ के देना चीए, बहुत ही ज़्यादा polite होना चीए, और कभी भी यह नहीं कहना चीए कि मैं जो कह रहा हूँ वही सही है, हमेशा कि आप किसी को overconfident होके, किसी को पूरी तरह से खारिज कर दें किसी की बात को, तो वो गलत है, क्योंकि उसका अपना opinion रहता है, अपनी सोच रहती है, और उसका अपना नजरिया होता है, तो इन्होंने कहा कि जबी भी आप किसी को opinion दें, तो आप humble होके दें, overconfident या egoistic होके ना दें, और उसके अलावा, इन्होंने अर्थ, water and fundamentals के उपर भी बात करी, अर्थ and water को इन्होंने fundamental माना, ancient जो फिलोसोफर्स थे, इस्पेशली मिलेटर्स के, इन्हों को मिलेशन का जाता था, जैसे कि थेल् फिलोसोफर्स माने जाते हैं, हिस्ट्री के, उनको एनक्सामिनेस, एनक्सामाइंडर्स, इन लोगों ने अलग लग तर्क दिये, किसी ने कहा कि बई, देखिए, सब चीजें जो हैं, जैसे थेल्स ने कहा, सब कुछ पानी से बना है, मूल क्या है, जो key elements है, जो basic element है, वो water ह एनक्सामिनेस ने कहा कि हवा से बना है, सब कुछ, हरकलेटेस ने कहा कि fire से बना है, जैनोफनेस ने कहा कि अर्थ और water से बना है, और यहां पे एक और व्यक्ति थे जिसका नाम है, क्या नाम है, एनक्सामिनेस ने कहा कि अप्रियों नाम के एक कंड से बना है, भारत में पं सब कुछ बना है यह पुराना सिधान था पंच तत्व का इन में से आकाश को अगर छोड़ दिया जाए तो चार पॉइंट बने चार चीजे बनी इन चार चीजों के बारे में किस ने कहा था अरिस्टोटल ने कहा था कि चार इन चार चीजों से सब कुछ बना है तो अलग लग लोगों की अलग लग व्यक्षा है थी उनमें से एक व्यक्ति थे आपके जैनल फैनिस इन्हों का कि सब कुछ जो हैं दुनिया की सारी चीजें जो हैं उनका मूल करन अर्थ और वाटर है या तो कुछ सुका होता है गिला होता है उसके लाव फाइर की उन्होंने बात करी कि देखिए जो ओल तिंस हैं वो तो बनी है किस से ओल्क तिंस कम इंटू एक्जिस्टेंस विद and grow with the Earth and water सारी चीजें पानी और अर्थ से ही बनी है हालां कि कोई detail व्यक्खे इसकी दे नहीं पाए जैसे कि आ अपनी fire के सिदांत में बहुत detail बातने थी यह इतना detail में कर नहीं पाए हालां कि यह जो को इन्होंने कुछ चीज़ों में JAMES कि लिए इन्होंने एक बात कही थी कि देखे अभी मैं दिखाऊंगा आपको इन्होंने कहा था कि जो यह है फॉसिल वगरा बनते हैं और जो सन का बनना है सूरज का जो बनना है उसके ओपर जो इन्होंने बात कही थी कि सन जो है आपको मिलाई दूआ मैं अभी दिखाई देता हूं कह regularly बनता है बड़ा होता जाता है और the peace of fiery earth इसके बारे में कहा कि fire की वज़े से अर्थ ये जो है आपका sun बनता है उस समय के ancient धारना थी ये उनके हिसाब से जिसकी वज़े से हेराकलेटिस भी जो है इससे परभावित हुए और हेराकलेटिस की जो philosophy है वो इसकी वज़े से जो वर्टर के fundamental के तोर पे उन्होंने कही थी उसके अलवा जैनो फैनिस डेवलाप इस थिवरी बाइद एग्जामनेशन ओफ फॉसिल्स फॉसिल के बारे में अध्यन किया था इन्होंने और अपनी चीजों को इंप में अपने घ्यान को बताने के लिए जो कुछ उन्होंन इस एरा में वो फॉसिल्स को एकटा करके उनके बारे में अध्यान करते थे कि यह फॉसिल कितना पुराना है किसका है और हुमन और जो एनिमल्स हैं उनका evolution कैसे हुआ यह सब चीजे यह जानने की कोशिश करते थे लेकिन बहुत डिटेल में इनके बारे में हमें information नहीं मिल करता कि यह बता रहे हैं अपना सच और उसमें और confident हो रहे हैं तो इसलिए यह क्या करते थे चीजों को सही साबित करने के लिए example देते थे और basically उनके evidence भी देते थे तो जैनिफैनिस not only was the first recognizable significance of fossils, fossils के बारे में recognizable पहले ऐसे विग्यानिक दश्चिकोन रखने वाले व्यक्ति थे कि fossils का अध्यान करना बहुत जरूरी है पास्ट को जानने के लिए और चीजों को जानने के लिए उनके बनने की परकिरिया को जानने के लिए but also the pioneer of the early stages of scientific inquiry scientific inquiry में इनका एक basically legacy है क्योंकि ये इस तरह से चीजों को समझाने की कोशिश करते थे sorry उसके बाद heavenly phenomena's को समझाने का भी इनका यही angle था जैसे कि sun को समझाने का इनका था जलते हुए बादलों की वज़े से सूरज बनता है या fairy earth की phenomenon की वज़े से बनता है उसी तरीके से इन्होंने rainbow stars और अलग लग तरीके की चीजों को समझाने के लिए fire का जो है concept समझाने के कोशिश करी कि fire as a product of clouds को समझाने के इन्होंने कोशिश करी कि सभी clouds जो है वो इसे fire से जलते हैं उसकी वज़े से sun और stars वगेरा बनते हैं उसके अलावा इन्होंने rainbow के भी बनने की परकिरिया को बताया कि natural phenomena है जब clouds जो है clouds like purple, red, green, yellow originating from clouds दूसरे clouds में जब अलग अलग कलर के clouds originate होते हैं तब यह जो है इंदर धनूश बनता है जिसमें आपको पता है कि यह साथ रंग होते है इसलिए इसके उपर मैं कोई ज़्यादा जोर नहीं दे रहा हूं कि इस पर जयादा detail में कहते थे उसके लाव उनका मा संदर source एक मादयम से है ही क्योंकि संदर रहत होता है तो उसके बाद बादल बंटेर बादलों के बाद बशात हो तेर बर्सात की वजह से कई सारे नदिया जरने वगेरा बनते हैं तो यह उस तरह से चीजों को देखते थे वाइल लेकिंग ओफ क्लियर साइंटिफिक इसे चीजों को ट्रेटिशनल तरीके से देखने की वजाए साइंटिफिक ली देखना चाहते थे और अलग तरीके से कोई कहते हैं कि कि पानी से और कोई कहता है किसी चीज से लेकिन basically कम से कम यह नहीं कहते थे कि देवताओं ने ही बरशाद करते हैं देवताओं नहीं पानी बनाया और उन्हों नहीं क्रियेट किया उस तरीके की बातें ये लोग नहीं कहते थे ये जैसे जो फिलोसोफर हैं उसके एकस्प्लेनेशन जो है वो दे नहीं पाएं तो बेसिकली आप कह सकते जन्रों फैनेश क्योशन ट्रेडिश्ट बिलीफ के बारे में उन्होंने क्यों किया कि आप जिस तरीके के रिलीजिएन ऐंगल से हर चीज को समझाते हैं उसके बारे में उन्होंने सवाल किया और explanations के उपर इन्होंने ध्यान दिया कि natural होती हैं चीजें और साइंटिफिक होती हैं उन फिनोमेना उसको उस तरह से समझाया बट इस आइडियाज वर नोट फुली अप्रिशेटेड बाई लेटर इंफ्लेंशल फिगर्स लाइक प्लैटो एरिस्टोटल ने उनको अप्रिशेट नहीं किया उन्होंने कहा कि ठीक है उन्होंने धार ना दिये लोगों को क्रिटिसाइज किया लेकिन अपनी जो फिलोसोफी है और अपना जो साइंटिफिक एंगल हवस को पूरी तरह से प्रूव नहीं कर पाई इनकी डेथ जो है वो डेथ का जो समय है वो माना जाता है 478 का से कई जगह 475 का तो 475-478 BCE में इनकी डेथ हो गई थी तो तक्रीबन आप देख सकते हैं कि 570-578 यानि 92 साल तक जिंदा रह ulis historic records मिलते नहीं हैं legacy और influence के बारे में बात करें तो यह important है इनका influence जैनो फैनिस की पुरानी फिलोसोफी ने परभावित जरूर किया है वाइल प्लेटो इन्हों ने अपनी फैनिस को कहीं आधार बनाया है लेकिन उन्हों उन्हों को समझा किसी चीज का जवाब होने से पहले आपको सवाल मिलना चाहिए तो सवाल होगा तभी तो जवाब मिलेगा तो वो सवाल जो है कहीं ना कहीं जैनो फैनिस छोड़ के गए थे और उनकी जो समझ थी फैनिस को लेकर चीजों को लेकर इस्पेशली रिलीजिन के लेकर वो काफी पॉपलर हुई और काफी उसके बारे में बात होती है जैनो फैनिस डिन्न असेट डैट अब्जेक्टिव ट्रुथ औफ इस वीव उन्होंने कभी भी ऐसा नहीं कहा कि मैंने जो कह दिया वही पर लेकर दोते करें इनसे तुम ज़्यादा सही कह रहा हूँ मैं होसकता है गलत हूं लेकिन इनसे सही हूं ऐसी चीजे तो नहीं होती जैसे क्ये बोल रहे हैं कि ऐसे देवता होते हैं तो लास्ट में इनका जो कोट है यह बहुत महत्तों इसको देखेए क्या करें let these things then be taken as like the truth मान लीजिए जो कुछ आपने जीवन में सीखा वही सच है लेकिन वो आपका सच है पूरा सच नहीं है only the one God know the truth जो इश्वर है वही परम सत्य जानता है mortals यानि मर्तक जो नश्वर हैं वो कभी भी पूरा सच नहीं जान पाएंगे कि पूरा परम सत्य क्या है वो सिर्फ अप्रोच कर सकते हैं वो सिर्फ प्रियास कर सकते हैं और वो प्रियास कभी खतम नहीं हो सकता क्योंकि वो एक प्रोसेस है different people and different cultures will interpret the ultimate truth differently हर जगे के लोग, हर culture के लोग, हर religion के लोग ultimate truth को अपने अपने हिसाफ से interpret करते हैं but these in the end are simply reflection of the truth which they only see itself वो सिर्फ एक reflection है जैसा कि वो अपने आप में उस सिध्धान को देखते हैं उस सच को देखते हैं और उसे मानते हैं तो ultimately बात यह है कि कोई भी चीज जो है वो truth जो है वो परम truth नहीं है परम सत्य नहीं है एक व्यक्ति विशेश जो है वो अपने अपने हिसाब से अपना अपने हिस्से का साथ जान सकता है उतना जानना उसके लिए ठीक है लेकिन उसके लिए वो से कभी भी egoistic नहीं होना चीए over confident नहीं होना चीए कि मैं सब कुछ जानता हूँ यह था इनका सिद्धान तो hopefully आपको चीजे clear हुई होगी ठीक है वीडियो अच्छा लगा तो like, share, comment कीजिएगा साथ ही success plus academy की application को भी download कीजिएगा यहाँ पे आपको इन वीडियो की pdf मिल जाएंगी इन से related और video lectures भी मिल जाएंगी साथ ही success plus academy के premium courses भी आपको access हो जाएंगे बहुत appropriate price में और success plus academy के बाकी platforms के साथ भी आप जुड़ सकते हैं Instagram, Telegram, Facebook page तो thank you so much for watching this video have a good day, see you in next class